हेलो फ्रेंड्स मैं मैं अमेश कुमार आप देख रहे हैं आईशी नीजोटीव चैनल दोस्तो अगर आप ड्राइबर पैक सेलिशन को डाउनलोड करना चाहते हैं यह 22GB का फाइल है आप इसे किस तरह से पूरा डाउनलोड कर सकते हैं इसका वीडियो आपको डिस्क्रेप्श आजाता है यहार आने के बाद इसे किस तरह से ठीक किया जाता है से कैसे रिस्टार्ट किया जाता है आज की वीडियो पूरी जानकारी देने जा रहे हैं वीडियो आप सुरू से अन तक पूरा देखेंगे वीडियो को स्कीप नहीं करेंगे चलिए दोस्तों वीडियो को स् करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं ये 22GB का फाल है और यह इस तरह से डाउनल्ोडिंग आपका होने लगएगा नीचे आप देख सकते हैं यहाँ न पर 9GB अभी तक डाउनलोड हो है इस तरह से जब आपका डाउनलोड होने लगेगा तो कुछ दिर बाद अगर आपका एरर आ जाता है चलिए हम आपको दिखा देते हैं किस तरह का आपको एरर देखने को मिलेगा यहाँ पर देखा इस तरह का आपको error देखने को मिलेगा यहाँ देख सकते हैं आपका डाउंटोड होने का रुक जाएगा इस तरह का error देखने को मिलेगा ति आपको यहाँ पर right click करना है और उसके बाद आपको force recheck यहाँ पर आप click करेंगे force recheck पर उसके बाद आपका यहां पर चेक होने लगागा इस तरह से स्टेटस आपका दिखाया देगा यह इस तरह से चेक होना सुरूई हो जाएगा उसके बाद आपका जो चेक का प्रोसेस है यहां पर इस्टोपेड हो जाएगा तो आप यहां पर देख सकते हैं यह इस्टोप हो जाएगा इस तरह से यहां पर आप राइट किलिक करेंगे फिर से उसके बाद आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है यहां पर देख सकते हैं स्टार्ट का बटन है यहां पर आपको क्लिक कर देना है उसके बात आपका डानलोडिynn सुरु हो जाएगा यहां पर आप less and देस्टे से आपका डानलोडि下去 सुरुह जाएगा और डानलोड इस्पीडह पर आप देख सकते हैं है तो दूस्त पर से आपका जब के तो दोस्ता में अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन बनने मातना झालोो अगले जाएब तक के लिए पार यजियो अगले भाईब।